नमस्कार, मैं निशांत कुमार, आप देख रहे हैं बिहार न्यूज़ network और इस वक्त आप हमारा कार्यक्रम देख रहे हैं मुखिया जी कहीं। इस वक्त हम मौजूद हैं बिहार के नवादा जिले के वारिसलीगंज प्रखंड के अपसट पंचायत में। ये जो शख्स हमारे साथ बैठे हैं इनका नाम राजकुमार सिंह है। ये इस पंचायत के मुखिया हैं। इस पंचायत के लोगों ने इनको दूसरी बार जिताया है। पहले टर्म ये जीते थे 2016 में और दूसरी बार फिर ये जीते 2021 में। आखिर क्या मुद्दा रहा होगा, क्या इन्होंने किया जो दूसरी बार जनता ने इन्हें मुखिया चुना इस पंचायत का? तो सीधे रुख करेंगे राजकुमार सिंह जी की ओर और जानेंगे इस पंचायत के बारे में क्या उन्होंने विकास किया, क्या क्या किया अपनी जनता के लिए। पहले तो सर आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पे।
जी धन्यवाद।
सबसे पहला सवाल मैं ये जानना चाहूँगा, जनता ने आपको दूसरी बार चुना है, किस मुद्दे पे चुना है आपको?
पब्लिक हित में हम सदैव कार्यरत रहे हैं। हम जनप्रतिनिधि नहीं भी थे तो भी पब्लिक के लिए हम सदा काम करते रहे हैं और इस मुद्दे पर ही पब्लिक प्रथम बार मुझे निर्विरोध निर्वाचित किया था। दूसरे बार हमको चुनाव का फेस करना पड़ा, जिसमें भी पब्लिक निर्विरोध रूप में ही दस सौ अस्सी वोट से हमें विजय प्राप्त हुई।
अच्छा, इस बार आप दस सौ अस्सी वोट से जीत हासिल किया आपने और पिछली बार
जी जी। पिछली बार निर्विरोध थे।
निर्विरोध थे, आपके अगेंस्ट कोई कैंडिडेट ही नहीं थे।
जी। कोई कैंडिडेट मेरे अगेंस्ट में नहीं थे।
इस बार कितने कैंडिडेट थे आपके अगेंस्ट?
पांच कैंडिडेट हमारे अगेंस्ट में थे, जो सभी हज़ार के नीचे सिमट के रह गए और मैं हज़ार से ऊपर से जीता।
हम्म, अच्छा, तो चलिए बात करते हैं पंचायत के विकास की। आपने पंचायती स्तर पर इस पंचायत के लोगों का किस तरह से विकास किया है?
पंचायत स्तर पर हमने विकास किया है, जहाँ तक मुख्य रूप से जल नल सभी योजनाएं जो मेरी है वह चालू है, चालू स्थिति में अब तक सभी सभी चालू हैं।
हम्म, तो क्या स्थिति है नल जल की यहाँ पे? हम्म,
जल नल का सारा हमारा हमारा तेरह वार्ड है, जिसमें पंद्रह टंकी हैं और पंद्रह चालू है, सुचारू रूप से चल रहा है।
टंकी है, सुचारू रूप से चल रहे हैं।
मैं अपने तरफ से भी उस पर ध्यान देता हूँ। ऐसे दायित्व तो वार्ड सदस्य को और सचिव को मिला हुआ है, पर जहाँ जहाँ भी ज़रूरत पड़ती है हम अपने तरफ से भी उसको चालू रखने का कोशिश करते हैं और प्राय चालू है सब।
पंचायती स्तर पर बहुत सारी योजनाएं हैं, तो पंद्रहवीं योजना हो गई, षष्ठम योजना हो गई, तो पंद्रहवीं योजना के तहत क्या क्या कार्य हुआ आपको पंचायत में?
पंद्रहवीं योजना के तहत हमारे यहाँ कुछ रिपेयरिंग का काम भी हुआ,
किस तरह का रिपेयरिंग का?
पंचायत भवन का रिपेयरिंग हुआ, एक पुस्तकालय का निर्माण हुआ, दूसरा जल गली नली का जो भी कार्य था उससे पूरा किया, जहाँ भी बचे हुए कार्य थे उसको पूरा किया।
अच्छा, हम्म, अच्छा, और सिस्टम से?
षष्ठम से सप्तम से सप्तम से हमने अपने पंचायत में, जो कि प्रायः वारसलीगंज का प्रथम पंचायत भी होगा होगा जहाँ की हमने जिम लगाने की व्यवस्था किया।
जी, अच्छा,
हम इसकी कमी देखे, लोग मतलब घूमते थे, लोग प्रैक्टिस करते थे, लेकिन ज़रूरत सभी नौजवानों को जो कि पुलिस वगैरह के लिए तैयारी करते हैं या स्वास्थ्य के लिए ऐसे भी कुछ बुजुर्ग लोग भी मतलब घूमते हैं, तो घूमने के साथ साथ जिम में भी जाकर अपना कुछ समय व्यतीत करते हैं और अच्छा लाभ महसूस करते हैं।
जिम की ज़रूरत थी लोगों को। हम्म हम्म हम्म। अच्छा, प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत कितने लोगों को लाभ मिला इस पंचायत में?
प्रधानमंत्री योजना के तहत इस बार हमारे यहाँ तिरासी का लिस्ट था, जिसमें तीन व्यक्ति छटे और अस्सी व्यक्ति का लाभ मिला और वह करीब पूर्णता पर है, लगभग पूर्ण होने जा रहा है।
हम्म। अच्छा अच्छा, राशन की क्या व्यवस्था है? Dealer time to time ration देते हैं इस पंचायत में?
<laughs> राशन हमारे पंचायत में डीलर देते हैं, लेकिन प्रायः जो मतलब सिस्टम सभी जगह बना हुआ है, कुछ बे उनको खर्च पड़ता है, उस रूप में हम लोग चाहते हैं कि सभी को राशन मिले और पूर्ण मिले, लेकिन सरकारी जो व्यवस्था सभी जगह है, जो कि पर्दे के पीछे है, जिसकी जानकारी सबों को है, लेकिन जानकारी लोगों लोग देना नहीं चाहते हैं, उसी रूप में कुछ कटौती करके ही पूर्ति होता है।
हम्म हम्म
यह नहीं कि पूर्णता होता है, यह कहना पूरे बिहार में झूठ होगा कि पूर्ण रूप से कहीं मतलब आवंटन मिल रहा है, कहीं लोग दे रहे हैं, नहीं, ऐसा नहीं, ऐसा कुछ नहीं है कहीं।
हम्म। ऐसा कुछ नहीं है, हर जगह भ्रष्टाचार है बिहार में, पूरे बिहार में।
हाँ, पूरे बिहार में, पूरे बिहार में।
शिक्षा और स्वास्थ्य की क्या व्यवस्था है पंचायत में?
स्वास्थ्य में हमारे पंचायत में हमारे यहाँ एक स्वास्थ्य केंद्र है, जिसकी भवन के लिए हमने प्रयास किया है, टेंडर भी हो गया है, ऐसा सूचना हमें मिली है, काम लगने वाला है।
हम्म हम्म हम्म
और डॉक्टर के लिए हम लोग प्रयासरत रहे हैं, उसमें डॉक्टर हमारे पंचायत में, हमारे हॉस्पिटल में एक लेडीज जाती थी, इधर कुछ दिनों से साप्ताहिक मतलब जाते हैं वहाँ, एनएम या डॉक्टर भी जाती है, ये व्यवस्था चल रही है।
हम्म हम्म। सब सुधारू रूप से चल रही है कि थोड़ा सा दिक्कत है उसमें?
जी नहीं, दिक्कत तो है कि डॉक्टर की ही कमी है, डॉक्टर सभी जगह संभव नहीं हो पा रहा है, वहाँ पोस्टिंग होना चाहिए एक डॉक्टर का, जो कि निश्चित रूप से जाएं और सेवा करें, इसके लिए हम लोग प्रयत्नशील हैं।
हम्म।
जहाँ तक कि स्वास्थ्य मंत्री इसके पूर्व थे, उनसे भी प्रयास किया गया था, उन्होंने भी लाचारी व्यक्त किया कि बहुत कमी है, हम लोग क्या करें, जो साप्ताहिक व्यवस्था है उसी में जाएगा, उसमें सेवा करेगा, आपका पंचायत उससे अछूता नहीं रहेगा, आपका पंचायत में भी जाएगा डॉक्टर।
अच्छा, स्कूल की क्या व्यवस्था है? टेन प्लस टू तक स्कूल है यहाँ पे अच्छी?
हाँ, हमारे यहाँ टेन प्लस तक स्कूल अपग्रेड हुआ है, लेकिन बहुत दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि पूरे बिहार की यही स्थिति है, अपग्रेड सभी स्कूलों को कर दिया गया है, लेकिन उसके लिए जो व्यवस्था चाहिए, टीचर की व्यवस्था चाहिए, कहीं कहीं व्यवस्था नहीं है और मेरे यहाँ भी उसी हालात में है।
वो व्यवस्था नहीं है। अच्छा।
अपग्रेड तो कर दिया गया है लेकिन टीचर नहीं है, क्लास नहीं चल पाता है कहीं।
अच्छा, सरकार से कुछ मांग करना चाहते हैं हमारे?
सरकार से हम पूरे बिहार पैमाने पर मांग करना चाहेंगे, शिक्षा व्यवस्था पर खास करके जोर दिया जाए, ध्यान दिया जाए, क्योंकि शिक्षा ही बहुत बड़ी चीज़ है।
जोड़ दीजिए।
इसी से व्यक्ति का आँख खुलता है, व्यक्ति को कुछ ज्ञान प्राप्त होता है, व्यक्ति कुछ सही रास्ते पर चल पाता है।
अच्छा। हम्म,
और वही केवल मतलब अवैध रूप से डिग्री ले लेना, उससे शिक्षा का विकास नहीं होगा, आदमी में मानसिक विकास नहीं होगा।
हम्म,
इसलिए शिक्षा पर हमारा कहना है कि शिक्षा पर सरकार को समुचित व्यवस्था करनी चाहिए। और ठीक है,
सरकार के इस शिक्षा सिस्टम से आप खुश नहीं?
नहीं, शिक्षा सिस्टम से हम खुश नहीं हैं।
उनको थोड़ी सी अपग्रेड करनी चाहिए शिक्षा सिस्टम।
थोड़ी अपग्रेड करनी चाहिए। यदि आपने मतलब अपग्रेड किया है तो टीचर के मामले में भी अपग्रेड करना चाहिए। ऐसे शिक्षक क्लास ही नहीं चलेगा तो वैसा डिग्री लेने से खाली फ़ायदा तो हो पता नहीं।
और कुछ बोलना चाहते हैं सरकार के विषय में, कुछ सुझाव देना चाहते हैं सरकार को?
सरकार के हम तो लिखित सुझाव सुझाव भी दिया था और उस बार पहले बार मुखिया थे, उस बार जब शराबबंदी हुई थी तो हमने उस बार भी सुझाव दिया था कि यह मुख्यमंत्री जी का बहुत ही सराहनीय कार्य है, इसका सराहना करता हूँ।
अच्छा। हम्म,
पर एक सुझाव भी अपने तरफ से देना चाहता हूँ कि इसके लिए मानसिक परिवर्तन की ज़्यादा ज़रूरत है, कानूनी परिवर्तन की कम ज़रूरत है और ज़रूरत है कि हमारा राजस्व भी मिले। ये महंगा से महंगा आप कर दें, आज लोग महंगा से महंगा शराब डोर टू डोर डिलीवरी हो रहा है। इस बात से हमें दुख है कि हमारा राजस्व जो घाटे में जा रहा है, हमारा बिहार का विकास बाधित हो रहा है। हमें वो राजस्व मिलनी चाहिए थी, चाहे जिस सूरत में हो। हम नहीं कहते हैं कि शराबबंदी खुला आम दे दिया जाए, लेकिन जिन लोगों की आवश्यकता है, जिन लोगों को आवश्यक है, उनके लिए दाम जितना लिया जाए, राजस्व बिहार में जाए और बिहार का विकास हो। एक यह है। दूसरा मुद्दा है जो बालू का पूरे बिहार में टेंडर नहीं हो रहा है, खनन विभाग से जो घाटा में बिहार जा रहा है, बिहार का विकास इसके चलते भी बाधित है। हमें लगता है कई हज़ार करोड़ का मतलब गबन हो रहा है और वह रुका नहीं है।
गबन हो रहा है,
वह गबन और वह पैसे सरकार के हाथ में नहीं जाके अवैध तत्वों के हाथ में जा रहा है, जिसके चलते बिहार का विकास गलत लोगों के मतलब हाथ में जा रहा है और जिसके चलते गलत गलत लोग पनप रहे हैं।
गलत लोगों के हाथ में जा रहा है पैसा, हम्म,
और बिहार की जो छवि होनी चाहिए, जो बिहार की छवि होनी चाहिए, वह छवि प्राप्त बिहार नहीं कर रहा है।
समाज को बर्बाद कर रहे हैं।
अच्छा।
राजस्व के लिए हमें चिं, हम चिंतित हैं। राजस्व हमारा आय, हमारा बिहार का और विकास बढ़े, इसके लिए हम सरकार से कहेंगे कि इसका जो भी निवारण हो उसका निवारण करके और सरकार राजस्व की ओर भी चिंतित हो और राजस्व आए और बिहार का विकास हो।
बिहार में एक भी फैक्ट्रियां नहीं है, इस पर कुछ कहना चाहेंगे?
ज़रूर कहना चाहेंगे। बिहार में जो फैक्ट्रियाँ थी वो फैक्ट्रियाँ भी बंद है। यहाँ का शुगर मिल था जो बहत्तर एकड़ में बना हुआ है, इसके लिए भी हम लोग प्रयास किए कि इसमें किसान से संबंधित कोई उद्योग लगे, लेकिन सरकार की नीति और नीयत में थोड़ा अंतर है, नहीं हो पा रहा है।
हम्म।
हम लोग आंदोलन भी उसके लिए किए, यहाँ का कटाई हो रहा था तो उसको बंद भी करवाया, लेकिन सरकार फिर सरकार के प्रतिनिधि लोग हम लोग को समझाने के लिए आए, हम लोगों को समझाए कि किसान से संबंधित उद्योग नहीं लग रहा है तो उद्योग इस ढंग का लग रहा है कुछ काम जिसमें कुछ लोग को एम्प्लॉयमेंट किया जाएगा और इसमें आप लोग सहयोग कीजिए, आप लोग बाधित नहीं कीजिए। तो हम लोगों ने छोड़ दिया, हम लोग सहयोग उसमें कर रहे हैं कि भाई कीजिए, कराइए काम, कुछ भी तो हो, ना से कुछ, हाँ कुछ तो हो। इस रूप में यहाँ का विकास के चिंतित हैं हम लोग और कर रहे हैं।
अच्छा, अंततः होली आ रही है, होली की शुभकामनाएं देना चाहते हैं सबको?
हाँ, पूरे बिहार वासियों को, अपने पंचायत वासियों को, सभी को इसकी शुभकामना देते हैं।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। तो इनका कहना साफ तौर पे था कि पंचायती स्तर पे हमने पंचायत का विकास किया है, इसलिए दूसरी बार जनता ने मुझे चुना है। तो ये हमारे साथ थे मुखिया जी, इन्होंने बताया बिहार का भविष्य, बिहार का विकास कैसे सुधरेगा, कुछ सुझाव भी दिया इन्होंने सरकार को। देखते रहे हमारे साथ बिहार न्यूज़ network, मैं हूं आपके साथ निशांत कुमार।